Today we are going to study divisibility rules. आज हम पढ़ेंगे कि कोई नंबर 2, 3, 4, 5 या 6 से डिवाइड होता है या नहीं, ये कैसे पता लगाया जा सकता है। सबसे पहले डिविजिबल बाय 2 रूल चेक करिए, स्क्रीन पे नज़र आ रहा है आपको। If last digit is 0, 2, 4, 6 and 8, ये वैसे सबको ही पता है क्योंकि 2 से डिविजिबल कब होगा, जब लास्ट डिजिट इवन नंबर होगा, 0, 2, 4, 6 या 8। फॉर एग्जाम्पल 24, 396 एटसेट्रा। ऐसी कोई भी वैल्यू जिसमें लास्ट डिजिट 0, 2, 4, 6 या 8 हो तो वो 2 से डिवाइड होगा। चेक करते हैं 3 से कि कोई नंबर 3 से डिविजिबल कब होगा। रूल देखिए, if sum of digits is divisible by 3, यानी कि जो नंबर हमें गिवन है अगर उसके डिजिट्स को ऐड करें और वो डिविजिबल हो 3 से तो नंबर भी डिविजिबल होगा। इसकी एग्जांपल करते हैं, जैसे फर्स्ट एग्जांपल देखें 189। अब 189 को देख के हमें पता लगाना हो ये 3 से डिवाइड होगा कि नहीं, तो इन डिजिट्स को ऐड कर दीजिए, यानी कि 1 प्लस 8 प्लस 9 कर दीजिए। इनको ऐड करेंगे तो टोटल क्या बनेगा, 18 बनेगा। और 8 और 1 को भी फर्दर ऐड करेंगे तो 9 बनेगा। देखिए 18 भी 9 भी ये 3 के टेबल पे डिवाइड होता है, यानी कि 189 भी 3 से डिवाइड होगा। नेक्स्ट एग्जांपल करते हैं 2565। अब इसे ध्यान से देखें और चेक करना है कि ये 3 से डिवाइड होता है या नहीं। हम क्या करेंगे, 2 प्लस 5 प्लस 6 प्लस 5 इनको ऐड करेंगे और इनको ऐड करने से क्या बनता है, 2 प्लस 5 7, 7 प्लस 6 13, 13 प्लस 5 18, और 18 क्योंकि 3 से डिवाइड होता है तो 2565 भी 3 से डिवाइड जरूर होगा। कुछ एग्जाम्पल इसकी आप घर पे करके भी देखिए, डेफिनेटली ये मेथड हेल्पफुल होगा। Next method, divisible by 4। Rule is if last two digits are divisible by 4। अगर किसी नंबर के लास्ट वाले दो डिजिट्स 4 से डिवाइड होते हैं तो मतलब वो पूरा नंबर 4 से डिवाइड होगा। इसकी एग्जांपल 132, 132 के लास्ट टू डिजिट्स देखिए 32 है, 32 4 के टेबल में आता है, 4 एट आर 32, तो 132 भी 4 के टेबल में जरूर आएगा। इसकी नेक्स्ट एग्जांपल लेट्स सपोज ये नंबर हम ले रहे हैं two three five seven four eight. Last two digit forty eight है, नज़र आ रहा है फोर से डिवाइड होगा, तो ये नंबर भी जरूर फोर से डिवाइड होगा। कोई एक और नंबर भी लेके देख सकते हैं। Let's suppose eight two five nine two four. Just last वाले दो डिजिट्स देखने हैं। लास्ट वाले दो डिजिट्स यहाँ पे ट्वेंटी फोर भी फोर से डिवाइड होता है, तो मतलब ये पूरा नंबर भी फोर से डिवाइड होगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट रूल, डिविजिबल बाय फाइव पे। बहुत आसान, फाइव से कोई टेबल या नंबर कब डिवाइड होगा? If it ends with zero और फाइव, यानी कि अगर एंड में ज़ीरो आए या फाइव आए तो नंबर फाइव से डिवाइड होगा। फॉर एग्जाम्पल twenty five, one hundred fifty, one seventy five etcetera. बहुत ईजी है, तो ये कोई भी नंबर अगर फाइव या ज़ीरो से एंड होगा तो हमें पता लग जाएगा कि ये पाँच से डिवाइड होता है। नेक्स्ट रूल चलते हैं divisible by six. If it is divisible by both two and three. अगर कोई नंबर टू से भी डिवाइड हो और थ्री से भी डिवाइड हो तो डेफिनेटली वो सिक्स से भी डिवाइड होगा। इसकी कुछ एग्जांपल्स करते हैं, जैसे वन फोर्टी फोर, वन फोर्टी फोर का लास्ट डिजिट फोर है, फोर मतलब इवन नंबर, तो ये टू से तो डिवाइड हो ही रहा है, राइट? तो ये टू से जरूर डिवाइड हो रहा है। अब इनको ऐड करें, four plus four eight, eight plus one nine. जब इसका टोटल नाइन बनेगा तो यानी कि ये थ्री से भी डिवाइड होगा, तो टू से भी डिवाइड होगा, थ्री से भी डिवाइड होगा, तो मतलब ये सिक्स से डिवाइड डेफिनेटली होगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल टू फिफ्टी एट, देखिए लास्ट इवन नंबर है तो यस टू से तो डिवाइड हो रहा है ये। नंबर्स को ऐड करें, eight plus five thirteen, thirteen plus two fifteen, इसका टोटल फिफ्टीन बना, फिफ्टीन थ्री के टेबल में आता है, तो इसका मतलब टू फिफ्टी एट सिक्स पे डिवाइड जरूर होगा। और लास्ट एग्जांपल इसकी एक और करते हैं, one three eight six, definitely last में सिक्स आ रहा है तो मतलब ये टू पे डिवाइड होगा। और इनको ऐड करते हैं, eight plus six fourteen, fourteen plus three seventeen, seventeen plus one eighteen, इनका टोटल क्या बन रहा है एटीन, यानी कि ये थ्री से डिवाइड हो रहा है। टू और थ्री दोनों से डिवाइड होगा तो मतलब one three eight six six से जरूर डिवाइड होगा। तो आज हमने टू, टू से लेकर सिक्स तक ये divisibility rules पढ़े। स्टार्टिंग हम इनिशियल में छोटी वैल्यू से ही करिए, लेकिन सिक्स के बाद हम अपने अगले लेक्चर में seven eight nine further values को स्टडी करेंगे। Thank you.